हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel GS SAAR Study में। दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आप सब स्वस्थ होंगे और इस कोरोना काल के अंतर्गत आप लोग स्वस्थ रह के अपने अपनी स्टडी कर रहे होंगे। तो जैसा कि आपको पता होगा कि UPssscPET ने पीईटी के फॉर्म के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और ये फॉर्म आज की डेट यानी 25 मई से स्टार्ट हो गए हैं और ये अगले एक महीने तक यानी 26 जून तक ये फॉर्म भरे जाएंगे। तो जल्दी ही आप लोग फॉर्म भर दीजिएगा। इसके साथ ही DSSSB ने भी फॉर्म जारी कर दिया है और उसमें भी फॉर्म भरे जाने लगे हैं दोस्तों, ठीक है। DSSSB के उसको भी आप चेक कर लीजिएगा, अगर आप एलिजिबल हो तो उसको भर सकते हैं। तो जैसे ही स्थितियां सामान्य होंगी और बेहतर होंगी तो वैसे ही आयोग जो हैं आपके एग्जाम शुरू करा दिए जा करा दिए जाएंगे आयोग के द्वारा। और आज के वीडियो में हम लोग एक क्विक रिवीजन कम टेस्ट लेकर आए हैं कि जितना भी हम लोगों ने पुराना समय में पढ़ा है या जनवरी फरवरी के जो Current Affairs के कुछ क्वेश्चन हम लोगों ने देखे थे तो वो हम लोगों को याद है कि नहीं है, तो उसी तरीके उसी के लिए हम लोग आज एक टेस्ट लेकर आए हैं। 25 क्वेश्चन है इस टेस्ट में दोस्तों, और आप सभी से उम्मीद है कि आप लोग इसको साथ साथ करेंगे और कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि आपने इस टेस्ट में कितना स्कोर किया है, ठीक है। तो चलिए चलते हैं, समय ख़राब नहीं करते हैं, अपना स्टडी की ओर चलते हैं, अपने क्वेश्चन देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन कह रहा है, राष्ट्र को समर्पित रेव-, रेवाड़ी मदार खंड की लंबाई कितनी है? तो दोस्तों पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि राष्ट्र को समर्पित रेवाड़ी मदार खंड की लंबाई कितनी है। इसका आंसर क्या होगा दोस्तों, बताएं कमेंट बॉक्स में। तो दोस्तों इसका आंसर होगा 306 किलोमीटर। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, 306 किलोमीटर। दोस्तों ये जो रेवाड़ी मदार खंड है ये वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर का एक हिस्सा है जो 7 जनवरी को राष्ट्र को समर्पित किया है प्र-, प्रधानमंत्री मोदी ने, ठीक है। रेवाड़ी मदार खंड क्या है? वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर का एक भाग है, ठीक है। इसकी लेंथ कितनी है? 306 किलोमीटर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व ब्रेल दिवस कब मनाते हैं? तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, 4 जनवरी को। विश्व ब्रेल दिवस 4 जनवरी को जनवरी को मनाते हैं। ब्रेल पद्धति की खोज की थी लुइस ब्रेल ने। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कोविड नाइन्टीन सभ्यता का संकट व समाधान, ये किताब का नाम है दोस्तों, इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। कोविड नाइन्टीन सभ्यता का संकट व समाधान, ये किताब किसने लिखी है, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो दोस्तों बताएं आप लोग, इसका सही आंसर क्या होगा? Option D Kailash Satyarthi. Option D Kailash Satyarthi ji जो हैं इन्होंने <clears throat> ये पुस्तक लिखी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सिंधु नदी की सहायक नदी नहीं है। दोस्तों इसको क्वेश्चन पूरा ध्यान से पढ़ा कीजिए एग्जाम में कि यहाँ पूछ रहा है नहीं है, सिंधु नदी की सहायक नदी नहीं है कौन सी? तो इसका आंसर सही क्या होगा इसमें? सतलज, ये सिंधु नदी की सहायक नदी है, रावी भी सिंधु की सहायक नदी है और झेलम भी सिंधु की सहायक नदी है। तो दोस्तों यहाँ पर एक गोदावरी जो है ये सिंधु नदी की सहायक नदी नहीं है, ये दक्षिण भारत जो है उस वहाँ से संबंधित है। दक्षिण भारत में जो नदी तंत्र है वहाँ की नदी है ये। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। तो दोस्तों गोदावरी जो है वो सिंधु की सहायक नदी नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। घड़ी की चाबी भरने के बाद उसमें भंडारित हो जाती है। तो दोस्तों घड़ी की जब चाबी भरी जाती है, जो चाबी वाली घड़ियां आती हैं उसमें जब चाबी भरी जाती है तो उसमें कौन सी ऊर्जा भंडारित हो जाती है, इसके बारे में पूछा जा रहा है आपसे इस क्वेश्चन में। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, यांत्रिक ऊर्जा। इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन डी, यांत्रिक ऊर्जा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अर्थशास्त्र का जनक किसे कहते हैं? तो दोस्तों बहुत ही आसान क्वेश्चन कह सकते हैं, लेकिन जिसको नहीं पता उसके लिए टफ ही रहेगा ये। तो अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? ऑप्शन इसका कौन सा सही होगा? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र का जनक कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। शास्त्रीय नृत्य कथकली विशेष रूप से कहाँ प्रचलित है? तो दोस्तों <clears throat> यहाँ पर शास्त्रीय नृत्य की बात कर रहे हैं कि जो कथकली नाम से फेमस है शास्त्रीय नृत्य, ये कहाँ नृत्य ये कहाँ पर किया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? Option B, Kerala. ये कथकली जो है विशेषता केरल से ही संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सिटी ऑफ जॉय पुस्तक के लेखक। तो दोस्तों जो किताब है सिटी ऑफ जॉय, इसके लेखक पूछे जा रहे हैं। तो इसके लेखक कौन है दोस्तों? इसका सही आंसर क्या है? Option C, Dominique Lapierre. इसके सिटी ऑफ जॉय के लेखक हैं डोमिनिक लेपियर। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और उसको शेयर कर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा कितने राज्यों में लाइट हाउस प्रोजेक्ट की आधारशिला रखी गई है? तो दोस्तों देखिए बीच बीच में एक दो क्वेश्चन करंट के भी डाले हैं हम लोगों ने, जिससे जो करंट का सेशन जो वीडियो डाले गए थे उससे ही संबंधित क्वेश्चन है ये, जनवरी और फरवरी से संबंधित। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो है लाइट हाउस प्रोजेक्ट की आधारशिला रखी थी 1 जनवरी 2021 को। कब रखी थी दोस्तों? 1 जनवरी 2021 को लाइट हाउस प्रोजेक्ट शुरू किया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया था। ये कितने राज्यों में इसको शुरू किया गया था?
पायलट प्रोजेक्ट के रूप में? तो छह राज्यों में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, छह राज्यों में। अच्छा, आपको ये भी याद होना चाहिए, बताया था मैंने Current Affairs से जो वीडियो डाला था जनवरी का, कि उसमें कौन-कौन से राज्य हैं। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात, तमिलनाडु, त्रिपुरा और झारखंड, ये छह राज्य हैं जहां पर इसकी लाइट हाउस प्रोजेक्ट की शुरुआत की गई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय ललित कला अकादमी कहाँ स्थित है? तो दोस्तों राष्ट्रीय ललित कला अकादमी कहाँ स्थित है, ये पूछ रहा है क्वेश्चन में। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? उत्तर प्रदेश, नई दिल्ली, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश। इनमें से इसका राइट आंसर होगा नई दिल्ली। तो दोस्तों इस राष्ट्रीय ललित कला अकादमी जो है वो आपका नई दिल्ली में स्थित है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बौद्ध संघ संबंधी नियम व आचार की शिक्षाएं किस पिटक से प्राप्त होती हैं? दोस्तों यहाँ ये क्वेश्चन बौद्ध धर्म से संबंधित आ गया है। अब बौद्ध संघ संबंधी नियम व आचार की शिक्षाएं किस पिटक से प्राप्त होती हैं? तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर है विनय पिटक। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। विनय पिटक जो है उसमें बौद्ध धर्म से संबंधित जो भी नियम और जो आचार विचार हैं उनकी उनकी शिक्षाएं विनय पिटक में दी गई हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में लियाकत अली ने किस स्थान का से नेतृत्व किया था? दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है इसी को जो माना जाता है कि यहाँ से ही क्रांति की शुरुआत हुई थी आज़ादी के लिए, ठीक है। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में लियाकत अली ने किस स्थान से नेतृत्व किया था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? ऑप्शन डी इलाहाबाद में। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। इलाहाबाद से लियाकत अली ने अठारह सौ सत्तावन की सत्तावन की क्रांति में नेतृत्व किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, समानता का अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद में है? दोस्तों समानता का अधिकार जो है वो हमारे मूल अधिकारों में से एक है। यहाँ पूछा जा रहा है कि समानता का अधिकार किस पर्टिकुलर अनुच्छेद के अंतर्गत आता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, अनुच्छेद 14 से अनुच्छेद 18 के बीच में समानता के अधिकार को जो है वर्णित किया गया है। अनुच्छेद 14 से अनुच्छेद 18 में जो है समानता का अधिकार वर्णित किया गया है संविधान में, ठीक है। ये हमारे संविधान में दिए गए मूल अधिकारों में से ही एक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय बिस्मार्क के रूप में किसे जाना जाता है? तो दोस्तों भारतीय बिस्मार्क के नाम से जाना जाता है किसको? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा वल्लभ भाई पटेल को। सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारतीय बिस्मार्क के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व गौरैया दिवस 2020 की थीम क्या थी? तो दोस्तों अब ये थीम से संबंधित क्वेश्चन है कि क्या विश्व गौरैया दिवस 2020 की थीम पूछी जा रही है यहाँ पर। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि विश्व गौरैया दिवस जो है वो किस तारीख में मनाया जाता है। तो दोस्तों विश्व गौरैया दिवस जो है वो मनाया जाता है 20 मार्च को। ठीक है, कब मनाया जाता है? 20 मार्च को मनाया जाता है विश्व गौरैया दिवस। अच्छा, अब ये पूछ रहा है जो क्वेश्चन अपना कि 2020 में जो विश्व गौरैया दिवस मनाया गया था उसकी थीम क्या थी? तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर है I love sparrow. Option B इसका राइट आंसर है I love sparrow 2020 में मनाए गए विश्व गौरैया दिवस की थीम थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत के साथ सबसे लंबी सीमा बनाने वाला देश कौन सा है? दोस्तों ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, है बहुत ईजी, लेकिन वही चीज़ है कि जिसको नहीं एग्जैक्ट याद है तो वो नहीं कर सकता है क्वेश्चन को। तो भारत के साथ सबसे लंबी सीमा बनाने वाला देश कौन सा है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? बांग्लादेश। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है बांग्लादेश। आपको ये भी पता होना चाहिए एग्जैक्ट कि ये कितने किलोमीटर की सीमा साझा करता है भारत के साथ में। तो ये साझा करता है भारत के साथ में चार हजार छियानबे दशमलव सात किलोमीटर। ठीक है दोस्तों, चार हजार छियानबे दशमलव सात किलोमीटर की सीमा को साझा करता है भारत के साथ में कौन सा देश? बांग्लादेश। सर्वाधिक सीमा यही साझा करता है। और सबसे कम कौन साझा करता है? तो अफगानिस्तान जो है वो सबसे कम सीमा साझा करता है भारत के साथ में, लगभग लगभग 106 किलोमीटर के आसपास है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। जीएसएलवी का पूर्ण रूप क्या है? दोस्तों जीएसएलवी जो है वो उसका पूर्ण रूप पूछा गया है यहाँ पर, तो इसका पूर्ण रूप क्या होगा? कौन सा ऑप्शन सही है इसमें? तो दोस्तों जीएसएलवी का जो पूर्ण रूप है उस वो है जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। ठीक है, कौन सा ऑप्शन सही है इसमें? तो ऑप्शन सी सही है। सॉरी, इस क्वेश्चन में आप कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन डी सही है, geo geo synchronous satellite launch vehicle. GSLV का पूर्ण रूप है जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। ये भारत का ही दोस्तों सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है। ठीक है, जीएसएलवी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोरी अभ्यारण्य किस प्रदेश में स्थित है? तो दोस्तों बोरी अभ्यारण्य जो है वो किस प्रदेश में स्थित है? ऑप्शन देखते हैं, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। तो दोस्तों बता, इसमें आंसर देना है कि बोरी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा मध्य प्रदेश। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, बोरी अभ्यारण्य मध्य प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय का मुख्यालय कहाँ होगा? तो दोस्तों जो ये भी करंट का क्वेश्चन आ गया अब दोबारा से। राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय जो है, ये विधेयक पास किया गया, राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय विधेयक 2020 जो है, उसको राष्ट्रपति की सहमति दी गई है 28 सितंबर 2020 को। ये आपको याद रखना होगा कि राष्ट्र इसके लिए एक अलग से विधेयक पारित किया गया, राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय विधेयक 2020, इसको राष्ट्रपति ने मंजूरी दे दी है 28 सितंबर 2020 को। और अब जो है ये राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय का मुख्यालय जो है इसको कहाँ स्थापित किया जाएगा? गुजरात के गांधीनगर में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, गांधीनगर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नौसैन्य अभ्यास पैसेक्स 2020 में भारत के साथ किस देश ने भाग लिया? तो दोस्तों ये पैसेक्स है, ये सैन्य अभ्यास जो है इससे क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है एग्जाम्स में। अगर आपके एग्जाम्स के आसपास कोई एक सैन्य अभ्यास हुआ है तो वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन क्योंकि अभी हाल में ही कोरोना काल चल रहा था तो बहुत दिनों से एग्जाम हुए नहीं, तो 2020 के लास्ट में जो सैन्य अभ्यास हुए हैं वो भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है, अब जो एग्जाम होगा उसके लिए। तो जो पैसेक्स सैन्य अभ्यास है ये 4 से 5 दिसंबर 2020 को हुआ था। कब हुआ था? 4 और 5 दिसंबर 2020 को पैसेक्स जो है नौसैनिक अभ्यास है। इसमें जो है भारत के साथ किस देश ने भाग लिया था? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, रूस ने। भारत और रूस के बीच होने वाला नौसैनिक अभ्यास है पैसेक्स, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बाईसवां फीफा फुटबॉल विश्व कप 2022 में कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो 2022 में जो फीफा फुटबॉल विश्व कप होगा वो बाईसवें नंबर का होगा। ये आपको याद रखना है कौन सा फुटबॉल का विश्व कप होना है, तो बाईसवां कब होगा? 2022 में होगा ये, ठीक है। दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है इसमें, एक तो बाईसवें नंबर का होगा फीफा फुटबॉल विश्व कप और ये 2022 में होगा। अब जो क्वेश्चन में पूछा गया है कि ये कहाँ आयोजित किया जाएगा, तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? ऑप्शन डी, कतर में आयोजित किया जाएगा ये, ठीक है। अब आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि जो तेईसवें नंबर का होगा, जो इसके बाद जो आयोजित आयोजन होगा तेईसवें नंबर का, ठीक है, तेईसवां वाला जो होगा वो होगा 2026 में। कब होगा? 2026 में होगा। और ये कनाडा, मैक्सिको और अमेरिका ये तीनों संयुक्त रूप से इसका आयोजन करेंगे। तो ये भी आपको फैक्ट पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से सही उत्तर का चयन करें। तो, तो अपने चेक करते हैं ऑप्शन भाई। सांख्य दर्शन कपिल, योग दर्शन पतंजलि, न्याय दर्शन गौतम, उपरोक्त सभी। तो दोस्तों सांख्य सांख्य दर्शन जो है वो कपिल ने लिखा है, ये सही है। योग दर्शन जो है पतंजलि से संबंधित है, ये भी सही है। न्याय दर्शन जो है उसके प्रतिपादक कौन है? गौतम ऋषि हैं। तो ये तीनों ही सही हैं। तो इस क्वेश्चन में राइट आंसर क्या होगा अपना? ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
राज्यों में राष्ट्रपति शासन से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो दोस्तों, राज्यों में जो राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है उससे संबंधित जो अनुच्छेद है उसके बारे में पूछा गया है, तो वो कौन सा अनुच्छेद है? बहुत ही इजी क्वेश्चन है ये। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, अनुच्छेद 356, आर्टिकल 356 में राज्यों में जो राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है उसके बारे में चर्चा की गई है, बताया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सूर्य से दूरी के क्रम में पृथ्वी का स्थान कौन सा है? तो जब सूर्य से हम दूरी की बात करते हैं तो वो पूछा गया है कि पृथ्वी का स्थान कौन सा है दोस्तों। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? ऑप्शन बी, तीसरा स्थान है। जो सूर्य है, ठीक है, उससे जब बात चलते हैं दूर की आगे की तरफ, तो सबसे पहले पड़ता है बुध, फिर पड़ता है शुक्र, फिर पड़ती है पृथ्वी अपनी, ठीक है, तो तीसरा क्रम है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। कठिन परिश्रम के बाद, क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा फ्रेंड्स, कठिन परिश्रम के बाद मांसपेशियों में थकान किसके जमाव के कारण होता है, होती है, ठीक है। तो जब हम लोग बहुत मेहनत का कोई काम करते हैं तो उसके बाद हम लोग को थकान का अनुभव होता है, तो वो मांसपेशियों में ही जो है महसूस होता है कि हाँ कुछ थकान सी हो गई है, दर्द कर रहे हैं हाथ पैर, तो वो किस वजह से होती है? कौन सा ऐसा एसिड है जो जम जाता है जिसकी वजह से ये महसूस होता है कि ये थकान हो गई है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा लैक्टिक अम्ल। ऑप्शन डी इसका एकदम राइट आंसर है। हम लोगों की मांसपेशियों में जो है वो लैक्टिक अम्ल का जमाव हो जाता है जब हम लोग बहुत ज़्यादा मेहनत कर लेते हैं, कोई काम करते हैं मेहनत वाला, उस लैक्टिक अम्ल के जमने की वजह से ही हम लोगों को मांसपेशियों में थकान का अनुभव होता है। तो दोस्तों ये 25 क्वेश्चन थे। आशा करते हैं कि आप लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चन सही किए होंगे। कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा कि आपने 25 में से कितने क्वेश्चन सही किए, क्या स्कोर रहा आपका। अगर आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे तो हम लोगों को भी मोटिवेशन मिलता है आगे और अच्छे वीडियो बनाने के लिए। अब कोशिश ये की जाएगी कि जो UPssscPET का जो एग्ज़ाम आने वाला है, जो नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, उसके लिए रेगुलर बेसिस पे हम लोग सिलेबस के आधार पर टॉपिक वाइज जो है वीडियो बना के डालेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। और इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you friends, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, धन्यवाद।